पुरवत्तर के दो राज्यों में घाले और नागा लैंड में आज विदान सभा के लिए मतदान हुए दोनों ही राज्यों में विदान सभा की 60-60 सीटे हैं लेकिन इस बार में घाले और नागा लैंड में 69-69 सीटों पर वोड डाले गए दोनों ही राज्यों में 40 महिला उमीदवारों समेट कुल 569 उमीदवारों ने चुनाओ मैदान में अपनी किस्मत आजमाई है दूसरी तरफ चार राज्यों तमिलनाद उपशिम बंगाल और जहारखंड की विदानसवा सीटों पर भी आज उपचुनाओ करा जा रहे हैं मेंघालय में मतदान को लेकर मुख्यमंतरी करनाड संग्मा से ने जी मीडिया से खास बातचीत کیया है मुख्यमंतरी करनाड संग्मा ने दावा किया है कि उनकी पार्टी को पूर्ण बहुमत मिलेगा हमारे साथ इस वक्त मेगालाय के मुख्यमंत्री कॉम्राइट सांगमा है सांगमा साहब पिछले पांस सालों से जो आपके दोस्त रहे वो इस वक्त आपके विरोधी है क्या कहेंगे देखिए हम लोग हर चुनाव में आपने देखा होगा कि जो नैशनल पीपल्स पार्टी है हम लोग इसमें बिलीफ करते हैं कि हमें एलेक्शन में अपने आइडियोलोजी की बेसिस पे हमें एलेक्शन में खड़ा होना चाहिए तो जो जो हमारे विजिन्स हैं पॉलिसीज हैं इन सब को हम लोग आगे रखकर हम लोग इलेक्शन लड़ते हैं तो ऐसी सिचुएशन में प्रिपॉल अलाइंस में हमारा वो आइडियोलोजी डायलूट हो जाता है तो हमारा मानना है कि एलेक्शन हमें अपने उस पे पॉसेशन पर लड़ना चाहिए एलेक्शन के बाद डिपेंडिंग ऑन दे मैंडेट की पॉब्लिक क्या मैंडेट देती है फिर हम लोग आगे देखेंगे तो इस एलेक्शन में नहीं पहले भी मनिपूर एलेक्शन में भी पिछले भार मेगले एलेक्शन में भी उसके पहले मीज़राम एलेक्शन में भी अरुनाचल में भी नागलन में भी हर एलेक्शन में हम लोग अपने उस पर पोजेशन में हम लोड़े हैं और हमारा कभी प तो अगर जरूरत परे क्या पुराने दोस्तों के हाथ थामना पसंद करेंगे या नए दोथ ढूनेंगे ने अभी देखते हैं जब समय आएगा तब सोचिंगे उसके बारे में